namaskar doston, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Robin Fashion Designer में। दोस्तों, लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था किसी भी suit या फिर ब्लाउज़ का armhol किस तरीके से निकाला जाता है परफेक्ट फार्मूले से। दोस्तों, वो वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आज की वीडियो में डिस्क्रिप्शन में वो आपको लिंक मिल जाएगा। और आज की वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा किसी भी suit या ब्लाउज़ की जब हम बाजू काटते हैं तो बाजू का जो armhol होता है वो किस तरह से निकाला जाता है, जो बिल्कुल एक बार में ही फिट आ जाता है। और साथ ही साथ दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊँगा कि जब यह suit हम या ब्लाउज़ की cutting करते हैं तो पीछे का जो भाग होता है वो आधा इंच या आधा इंच से थोड़ा सा हम बड़ा लेते हैं, वो किस तरह से उसको हम आपस में जोड़ के बाजू की सिलाई करते हैं, बाजू उसके साथ अटैच करते हैं। तो दोस्तों ये दोनों ही चीज़ें आपको आज की वीडियो में सीखने को मिलेंगी बहुत ही आसान तरीके से। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज की वीडियो। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हो ये मैंने एक डेमो पीस काट रखा है। ये इसका आगे का हिस्सा है, ये पीछे का हिस्सा है और इसमें armhole वगैरह की सभी मैंने cutting कर रखी है। अब इस suit के हिसाब से हम जो है bajukicutting करेंगे। अब अनुमान के अनुसार ही मैं आपको बताऊंगा इसकी किस हिसाब से हमने bajukicutting करनी है। तो दोस्तों ये मेरे पास एक कपड़ा है, एक्स्ट्रा कपड़ा है और एक अनुमान के मुताबिक ही मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे कि मान लेते हैं इस suit में जो बाजू हमने रखनी है वो थ्री फोर्थ बाजू रखनी है और बाजू की आगे से जो गोलाई है वो रखेंगे हम ग्यारह इंच और बाई चेस्ट का नाप रखेंगे चौदह इंच और इसकी जो लंबाई रखेंगे वो रखेंगे पंद्रह इंच। तो किस तरह से इसकी cutting होगी देखें दोस्तों। इस कपड़े को आपको इस तरह से बिछा लेना है, ये डबल है कपड़ा, इसको आप इस तरह से बिछा लें। सबसे पहले आपको इस जगह से एक निशान लगाना है। बाजू जो फोल्ड होती है अंदर की तरफ, ये लगभग एक से सवा इंच या डेढ़ इंच भी आप रख सकते हो, जितना आपको ठीक लगे। तो इतना कपड़ा जो है ये अंदर की तरफ फोल्ड करना है हमने। अब इस जगह से बाजू की लंबाई नापनी है। मान लीजिए बाजू की लंबाई है चौदह इंच रख लेते हैं, तो चौदह की जगह आपको साढ़े चौदह लेना होगा क्योंकि आधा इंच ऊपर मार्जिन में भी जाता है। तो ये हो गई दोस्तों टोटल बाजू की लंबाई, ये दोनों निशान हैं जो। तो अब इसके बाद दोस्तों एक निशान आपको लगाना होता है इस जगह से, जो निशान है यहाँ से आपको तीन इंच नीचे एक निशान लगाना होता है और ये हर बाजू में लगाया ही जाता है। ये निशान क्यों लगाया जाता है, इसके पीछे कारण दोस्तों ये होता है कि जब हम बाजू की जो इस जगह से गोलाई देते हैं तो जो नीचे की तरफ जो झुकाव होता है वो तीन इंच हमें रखना होता है। बॉडी स्ट्रक्चर के हिसाब से तीन इंच बिल्कुल मीडियम साइज़ रहता है। तो दोस्तों बाजू की आगे से जो गोलाई है वो रख रहा हूँ मैं ग्यारह इंच, ये देखिए, और जो बाई चेस्ट का नाप है वो रख रहा हूँ मैं दोस्तों चौदह इंच। बाई चेस्ट का नाप कभी भी आपने लेना हो तो ऊपर वाली जो जगह होती है बाजू की जहाँ से लंबाई है वहाँ से पाँच इंच नीचे से आपको बाई चेस्ट का नाप रखना होता है। तो बाई चेस्ट का नाप रख रहा हूँ दोस्तों मैं चौदह इंच, ये देखिए। अब आपको इन दोनों निशानों को इस तरह से मिलाना है।
तो दोस्तों ये तो दोनों निशान मैंने आपस में मिला दिए हैं। अब मेन बात है इसके आर्म होल की, कि आर्म होल किस तरह से निकालना है वो मैं आपको बताता हूँ। आपको इस जगह से लगभग ढाई इंच दूरी से आपको यहाँ से घुमाव देना है और ये जो घुमाव है इस जगह ला के आपको इस तरह से मिलाना है। तो दोस्तों ये तो एक केवल मैंने आपको ज़रा सा निशान बताया है, बाकी अगर आपको परफेक्ट आर्म होल चाहिए, किस तरह से परफेक्ट इसका आर्म होल निकलेगा, उसका फार्मूला ये होता है दोस्तों। देखिए जैसे मान लीजिए ये जो मैंने cutting कर रखी है, तो ये तो जाहिर सी बात है कि चाहे suit हो या फिर ब्लाउज़ हो, जब भी हम Baju kicutting करते हैं तो Bajukicutting से पहले हम suit या blouse की cutting करते हैं, तो जो उसका आर्म होल निकलता है, तो आर्म होल निकालने के लिए हमें कुछ भी गणित लगाने की आवश्यकता नहीं है, आपको करना कुछ नहीं है। फ्रंट और बैक दोनों पार्ट्स को एक साथ इस तरह से उठा लेना है और इस जगह से ये देखिए आधा इंच छोड़ते हुए, ये देखिए आधा इंच का मैंने निशान लगा लिया है क्योंकि आधा इंच इधर सिलाई लगती है, आधा इंच छोड़ते हुए आपको इस जगह से ये देखिए आधा इंच छोड़ दिया मैंने और आपको ये निशान लगाना है। देखिए कहाँ पर आ रहा है ये, ये निशान दोस्तों इस जगह पे आ रहा है क्योंकि जो फिटिंग हमारी इस जगह निशान पर होनी है तो आपको इस जगह निशान लगा लेना है और इस निशान से ही आपको जो है इसकी जो फिटिंग करनी है। देखिए इस निशान को आप इस तरह से मिलाएं, ये देखिए चौदह इंच जहाँ पर आ रहा था, सात दूनी चौदह, ये यानी कि इस निशान को आपको इसमें मिलाना है इस तरह से। बस इतना सा ही काम होता है दोस्तों और इसमें कुछ भी नहीं होता। और इस तरह से आप, आप पक्का श्योर हो जाओगे कि जो हमारी फिटिंग की सिलाई आएगी आर्म होल की बिल्कुल फिट आएगी। और इस जगह से ये जब ये सिलाई चौदह इंच के जो आपने बाई चेस्ट नापा था ये भी आपका बिल्कुल बराबर आएगा। तो इस निशान को आप भूल जाओ और जिस जगह पर आपका आर्म होल फिट आ रहा हो, ये देखिए आपको मैं दोबारा दिखा देता हूँ, आधा इंच ऊपर निकाल कर, तो उस निशान से ही आपको इसकी cutting करनी है। अब cutting किस तरह से करनी है मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए दोस्तों, यहाँ तक आने के बाद आपको सीधा जाना है और इस तरह से एक्स्ट्रा कपड़ा रखते हुए इसकी cutting कर दें। तो दोस्तों इस तरह से ये देखिए बाजू बिल्कुल परफेक्ट आएगी। अब इसमें इसके बाद करना क्या होता है, आपको जो फ्रंट वाला भाग होता है उसमें आपको इसमें जो है आगे की तरफ इस तरह से आपको जिस तरह से हम आर्म होल में कपड़ा छांटते हैं, थोड़ा सा आगे से कपड़े की cutting करते हैं, इसी तरह से आपको आर्म होल वाले बाजू में भी इस तरह से cutting करनी है और इसको इसमें जाके मिला देना है। तो दोस्तों इस तरह से अगर आप bajukicutting करोगे, जो फार्मूला मैंने आपको बताया है, तो किसी भी तरीके से आपकी बाजू बिल्कुल छोटी बड़ी नहीं होगी और एकदम परफेक्ट आएगी। इसको बस आपको आधा इंच ऊपर रखना है इस तरह से और यहाँ से नाप लें कहाँ पर इसकी सिलाई आ रही है। देखिए ये निकालने के बाद इस जगह से आपकी सिलाई लगेगी। तो इसमें मैंने बिल्कुल भी गणित का कोई यूज़ नहीं किया, कोई इसमें मैंने आपने बहुत सारी वीडियोस देखी होगी जिसमें आपको बहुत सारे लोगों ने ये बताया होगा कि बाजू के लिए इस तरह से फार्मूला यूज़ करें, सीने का छठा हिस्सा लेना है या आर्म होल का चौथा हिस्सा लेना है। तो दोस्तों मैं किसी भी गणित का इसमें यूज़ नहीं कर रहा, सिर्फ आपको छोटी सी एक ट्रिक बताई है मैंने। आप इस तरह से अगर करोगे तो आपकी बाजू बिल्कुल परफेक्ट इसमें बैठेगी। तो दोस्तों ये तो थी बड़ी बाजू, इसको ये थ्री फोर्थ बाजू थी, पौन बाजू। अब मैं आपको छोटी बाजू किस तरह से निकालनी है उसका भी फार्मूला बताता हूँ। तो दोस्तों अब देखिए मैं आपको बताऊँ, छोटी बाजू अगर आपको काटनी है तो वो, वो किस तरह से काटनी है। ये मेरे पास कपड़ा है डबल, इसको कर लेना आपको इस तरह से डबल, वही फार्मूला यूज़ करना है आपको। जितनी भी बाजू रखनी हो आगे से, मान लीजिए इतना इसको आगे से मैं फोल्ड कर दूंगा। बाजू की लंबाई मान लीजिए आपको रखनी है चार इंच, तो चार की जगह आपको लेना है साढ़े चार इंच। ये देखिए साढ़े चार पर निशान लगाना है। उसके अलावा आपको इस जगह से वही तीन इंच नीचे की तरफ रखना होता है। बाजू के आगे से गोलाई रखनी है चौदह इंच, ये देखिए। और इसके बाद दोस्तों ये जो तिरछा निशान हमें लगाना होता है, तो आपको साथ के साथ मैं ये भी बताता हूँ, अगर आपके पास कपड़ा इस तरह से कम हो, जैसे ये देखिए मैंने आपको बताया कपड़ा कम है, तो इसके लिए आप इस तरह से देखिए जोड़ लगा सकते हो आगे। इस कपड़े को डबल करो और डबल करने के बाद इसको इस तरह से चार लड़ कर लीजिए आप, और आगे इसको इस तरह से आप रख सकते हो कपड़े को। ये देखिए इस तरह से कपड़े को रख लें आगे। और अब आप इसकी कर लें cutting. इस जगह से आपको ढाई इंच छोड़ते हुए वही निशान लगाना है। cutting करने के बाद दोस्तों आप इसको नापें, ये आपका कहाँ तक आ रहा है। ऊपर से आपको वही आधा इंच रखते हुए, ये देखिए आधा इंच मैंने छोड़ दिया है। अब ये देख लिया आपकी जो सिलाई किस जगह पर आएगी, ये इस जगह से आपकी सिलाई फिट आएगी और इस जगह से आपको इसमें जाके मिला देना है चौदह इंच में, जहाँ से आपने जितना भी आगे से बॉटम रखना है। इसका जो हमने रखना है आगे से मोरी चौदह इंच, तो इस हिसाब से ये जब चार जोड़ लग जाएंगे उसके बाद ये जो है आपकी बाजू बिल्कुल फिक्स तरीके से निकल जाएगी। अगर आपका पास कपड़ा पूरा है तो आपको जोड़ लगाने की ज़रूरत नहीं है, अगर कपड़ा कम है तो इस तरह से जोड़ लगा लें। तो दोस्तों इस तरह बिल्कुल आसान तरीके से हम छोटी बाजू की भी cutting कर सकते हैं। तो दोस्तों बाजू की cutting का मैंने फार्मूला बता दिया है। अब मैं आपको बताऊंगा, ये देखिए ये suit का जो पीछे का हिस्सा है ये बड़ा है और आगे का हिस्सा छोटा है शोल्डर वाली जगह से। अब किस तरह से दोस्तों इस शोल्डर वाली जगह की सिलाई होती है इसकी मैं आपको पूरी डिटेल में बता देता हूँ, और साथ ही साथ बाजू किस तरह के हम इसमें लगाते हैं आसान तरीके से वो आपको बाजू की भी मैं बता देता हूँ। तो दोस्तों फुल डिटेल के लिए पहले हम क्या करेंगे, पहले हम इसमें गला बना लेंगे। गला बनाने के बाद ही शोल्डर की सिलाई होएगी और किस तरह से होगी ये सब कुछ मैं आपको मशीन पर बताऊँगा। तो फ्रेंड्स देख सकते हो आप इसका ये आगे का गला और ये पीछे का गला मैंने दोनों ही गले बना लिए हैं। पीछे का हिस्सा इसका बड़ा है और आगे का हिस्सा इसका छोटा है। ये किस तरह से आपस में अटैच होता है मैं आपको बताता हूँ। देखिए दोस्तों करना क्या होता है आपको, ये जो पीछे वाला इसका भाग है इसको आपने रखना है इस तरह से सीधा, और जो आगे वाला गला है इसको रखना है आपने इस तरह है। अब आप सोचोगे सिलाई लगे कैसे, इस चीज़ को आप बारीकी समझें। ये जो पीछे से बढ़ा हुआ हिस्सा है इसको हमने बराबर ही रखना है इस तरह से, और ये सिलाई लगानी है बिल्कुल इनको आपस में रखते हुए। और ये जो सिलाई इस तरह से लगेगी और ये जो रेप पट्टी हम जो लगाई पीछे वाले गले में इस तरह से फोल्ड हो जाएगी। इसी तरह से दोस्तों इसको इस तरह फोल्ड करते हुए और ये पट्टी को हम ये सीधी सिलाई लगाएंगे। और सिलाई लगाने के बाद जो इसका फिटिंग का निशान है, फिटिंग के निशान के अकॉर्डिंग इस पर बिल्कुल सीधी सिलाई लग जाएगी। अब आप सोचोगे यह जो आगे का हिस्सा है इसमें झोल आएगा, इसमें कोई झोल नहीं आएगा, वो सारा प्रोसीजर कैसे होगा ये सिलाई लगाने के बाद मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स देखें, यहाँ से इसको मैंने अटैच करके हुए अब ये जो एक्स्ट्रा पट्टी इसको इस तरह फोल्ड करना है और ये सिलाई लगानी है। इसी तरह से दोस्तों आपको ये जो दूसरा वाला भाग है इसका, इसको ये देखिए इस तरह से पकड़ना है, बिल्कुल बराबर रखना है इसको। इसको यूँ फोल्ड करते हुए आपको सीधी सिलाई लगा देनी है ये वाली। दोस्तों इसमें एक चीज़ याद रखने वाली ये है, अगर आपको लगे कि आपका गला ज़्यादा डीप है और गिर रहा है तो आपको ये जो सिलाई इधर जैसे मैंने लगाई है ये सिलाई इधर लाते हुए आपको थोड़ी सी अंदर की तरफ इस तरह से घुमा देनी है इस तरह से। उससे क्या होता है कि कंधा आपका बिल्कुल भी नहीं गिरता अगर आप सिलाई को थोड़ा सा इधर से तब घुमा दोगे। अगर ये कंडीशन तब होती है दोस्तों अगर कंधा आपको लगे कि हमारा कंधा गिरने वाला है। तो दोस्तों ये तो सिलाई हमने लगा दी बिल्कुल सिंपल तरीके से। अब इसमें बाजू किस तरह से अटैच करनी वो मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस तरह से सिलाई लग जाती है और सिलाई लगने के बाद ये जो गला है इस तरह से हमारा अंदर बिल्कुल इसके अंदर फिनिशिंग आ जाती है। अब इसके बाद आपको करना क्या है दोस्तों, ये देखिए आपको ये जो फिटिंग के निशान है ये जो मैंने लगा रखे हैं इसमें वैसे ही जनरली निशान है। इस निशान पे आप चाहो तो सिलाई लगा सकते हो सीधी की सीधी, और सिलाई लगाने के बाद बाजू इसमें लगा सकते हो। अगर आप इस तरह से बाजू लगाने में आपको दिक्कत आती है तो बिल्कुल सिंपल फंडा इसका ये होता है कि देखिए इसमें आगे तरफ ये cutting कर रखी है बाजू में मैंने, और इसमें आगे तरफ ये cutting कर रखी है। इसका मतलब ये वाली बाजू इस वाले में चढ़ा, बाजू इसके साथ अटैच होगी और जो दूसरी वाली बाजू है वो इसके साथ अटैच होगी। तो बाजू अटैच करने के लिए करना क्या है दोस्तों, आपको बिल्कुल सेंटर में कट लगाना है इसमें, जिस तरह से इसमें मैंने लगा रखा है। और आपको करना कुछ नहीं, इसको करना इस तरह से सीधा और इसको कर लेना है सीधा। ये दोनों कट हैं जो आपस में आपको मिलाने हैं, और कट को मिलाते हुए बाजू को आप इस तरह से ऊपर रखें इसके, और इसको आप इस जगह से बाजू को इसके ऊपर रखते हुए यहाँ से इसको लेकर आएँ, और जहाँ से बाजू की स्टार्टिंग होगी आप इस कट को मिलाते हुए बाजू की सिलाई लगा दिए। किस तरह से होगा ये सारा प्रोसीजर मैं आपको बताता हूँ मशीन पर। तो दोस्तों ये देखिए आपको इस कट से इस कट को मिलाना है आपस में बिल्कुल, और ये जो बाजू को रखना है आपने ऊपर की तरफ, और इसका एक छोर से दूसरे छोर को मिलाते हुए आपको यहाँ से सिलाई की स्टार्टिंग कर देनी है। अगर थोड़ा छोटा मोटा आगे इधर से आ भी जाता है आधा इंच या थोड़ा, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपका सेंटर मिलना चाहिए।
अगर आपका सेंटर बाजू का मिल रहा है तो समझ लीजिए आपने बाजू बिल्कुल ठीक लगाई है। इस तरह से दोस्तों। तो फ्रेंड्स इस तरह से देख सकते हो आप, आसानी से इसमें बाजू लग गई है, कोई इसमें झोल नहीं है किसी भी तरीके का, और बहुत आसान तरीके से इस तरह से आप बाजू लगा सकते हो। और बाजू लगाने के बाद दोस्तों जो भी आपका फिटिंग का निशान होता है, आपको बाजू के निशान आपने ऑलरेडी पहले लगा लिए होते हैं, उस निशान के अकॉर्डिंग ही आपको ये सीधी सिलाई ले जानी होती है और आसानी से आप अपने सूट की फिटिंग कर सकते हो। तो दोस्तों ये था bajukicutting का सटीक फार्मूला और बाजू लगाने का सिंपल तरीका। मैं आशा करता हूँ कि आपको हमारा ये फार्मूला पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.